भारत में पिछले 24 घंटे में मिले कोविड-19 के 109 नए केस, एक्टिव केसों में भी आई कमी। भारत में पिछले 24 घंटों में कोविड-19 के 109 नए मामले दर्ज किए गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा रविवार को जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार भारत में कोविड-19 के 109 नए मामले सामने आए हैं और इसके साथ ही देश में सक्रिय मामलों की संख्या अब तक 1842 हो गई है। गुजरात में संक्रमण से हुई एक मौत। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में कोविड संक्रमणों की संख्या 4.46 करोड़ 4,46,82,639 तक पहुंच गई है। सुबह 8 बजे तक जारी आंकड़ों में बताया गया है कि गुजरात में कोरोना संक्रमण से एक मौत हुई है। इसी के साथ ही देश में बीमारी से मरने वालों की संख्या 5,30,740 हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने जारी किए आंकड़े। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि देश में दैनिक सकारात्मकता दर 0.07% दर्ज की गई है और साप्ताहिक सकारात्मकता दर 0.08% है। मंत्रालय के अनुसार देश में सक्रिय मामलों में अब कुल संक्रमणों का 0.01% शामिल है, जबकि राष्ट्रीय कोविड-19 रिकवरी दर बढ़कर 98.81% हो गई है। इतने करोड़ लोगों ने दी कोरोना को मात। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों से पता चलता है कि देश में कोरोना संक्रमण से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या में भी इजाफा हुआ है। देश में अब तक 4,41,50,057 लोगों ने कोरोना को मात दी है, जबकि देश में मृत्यु दर 1.19% दर्ज की गई है। अब तक 220.4 करोड़ खुराक दी गई। मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार राष्ट्रव्यापी कोविड-19 टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक टीकों की 220.4 करोड़ खुराक दी जा चुकी है। भारत में कोविड-19 संक्रमण टैली ने 7 अगस्त 2020 को 20 लाख का आंकड़ा पार किया था। 23 अगस्त को 30 लाख, 5 सितंबर को 40 लाख, 16 सितंबर को 50 लाख, 28 सितंबर को 60 लाख, 11 अक्टूबर को 70 लाख, 29 अक्टूबर को 80 लाख, 20 नवंबर को 90 लाख और 19 दिसंबर को 2020 को 1 करोड़ का आंकड़ा पार किया था। देश ने इस साल 25 जनवरी को 4 करोड़ मामलों के गंभीर माइलस्टोन को पार किया था।